बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Chinese neck design, जिसको ओवरलैप neck design भी कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले पट्टी रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने एक बुकरम का पीस काटा है और इसको फैब्रिक पर अटैच कर लिया है। बुकरम की चौड़ाई एक इंच है और जिस फैब्रिक पे मैंने इसको अटैच किया है ये दो इंच है। और बुकरम और फैब्रिक दोनों रेब में मैंने लिए हैं। अगर आपके पास ज़्यादा फैब्रिक नहीं है तो आप बेशक मतलब इस तरह से भी नहीं लेना है, इस रुख में भी नहीं, यूँ आपने उरेब में फैब्रिक को कट करना है। और बुकरम जो है वो तो आपको पता है कि किस तरह से उरेब उसकी कटिंग होती है। अगर नहीं पता तो फिर आप मुझे बताइएगा, मैं आपको के साथ शेयर कर लूँगी। अब मैंने सिंपल नलकी का धागा लिया है और उसको डबल फोल्ड करके, यानी दो धागे जो ले लिए हैं और उसको बॉबिन में भर दिया है। अब मैं यहाँ पे स्क्रू को थोड़ा सा ढीला करूँगी, ज़्यादा ढीला नहीं करेंगे। और ऊपर जो हम नलकी यूज़ करेंगे, धागा यूज़ करेंगे, वो सेम कपड़े का होगा कलर। आ, अच्छा, अब यहाँ पे हमने लाइंस ड्रॉ करनी है। लाइंस ड्रॉ करते हुए आपने फासला अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम या ज़्यादा आप रख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे फासला आपको दिखा देती हूँ कि मैं कितना रखूँगी। तो ये देखिए, हाफ़ हाफ़ इंच से थोड़ा सा कम मैं रख रही हूँ और इसी तरह लाइंस ड्रॉ करूँगी और तमाम पूरी पट्टी पे मैं ये लाइंस ड्रॉ कर लूँगी। ये मैंने लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। अब इन लाइंस के मुताबिक हमने इस इनके ऊपर stitching करनी है, लाइन स्टिच करनी है। इसके अलावा भी इस पट्टी के ऊपर आप मुख्तलिफ़ किस्म की डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह की डिज़ाइन करना चाह रहे हैं। तो ये तमाम लाइंस मैं इसके ऊपर स्टिच कर लूँगी। और इसी दौरान अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बहुत ही अच्छी डिज़ाइनिंग देखने के लिए। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इस लाइन स्टिच कर ली हैं। आप कोई सा भी धागा यूज़ कर सकते हैं, एंकर थ्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, ऊनी धागा भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसको कंप्लीट करूँगी। अब ये हमारे पास कंप्लीट होके आ गया है। अब मैंने दूसरा एक प्रिंटेड फैब्रिक लिया है जो shirt में से लिया है मैंने, और इसकी चौड़ाई एक इंच है। इसकी मदद से हम पाइपिंग करेंगे, लेकिन पहले हम एक साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को काटेंगे।
अब यहाँ पे मैंने कटिंग कर ली है। अब सेम ऊपर नीचे रखते हुए हमने इस फैब्रिक को इसके साथ स्टिच करना है। चौड़ाई आप अपने मुताबिक कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो इस तरह से मैं यहाँ पे इसको कंप्लीट कर लूँगी। अब इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद अब इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। आप चाहें तो मोड़ने के बाद इसी फैब्रिक को आप यूज़ कर सकते हैं, यानी बैक साइड पे, लेकिन मैं यहाँ पे आ, इसी फैब्रिक को यूज़ करूँगी। सिंपल जो प्लेन हमारा फैब्रिक है और सिर्फ पाइपिंग की साइड पे हमने प्रिंटेड फैब्रिक को यूज़ करना है। और अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैं काटूँगी हाफ हाफ इंच के फासले पर, जहाँ पे मैंने सिलाई लगाई थी बुकरम के ऊपर, उससे हाफ इंच के फासले पर हमने इसकी कटिंग कर दी है। तो ये तमाम कटिंग मैं कर लूँगी ताकि हमें एग्जैक्ट पता हो कि हमने कहाँ से स्टार्ट करना है, अदरवाइज़ हमें पता नहीं चलेगा। अब यहाँ पे देखिए, मैं इसको नीचे रखूँगी इस फैब्रिक को और ऊपर इसके ये बुकरम वाला फैब्रिक रखूँगी। और मैं आपको दिखाती हूँ कि सिलाई मैंने कहाँ करनी है। यहाँ पे बुकरम के ऊपर नहीं, बुकरम के साइड पे जितनी हमने पाइपिंग रखनी है उसी हिसाब से हमने साइड पे स्टिच कर लेना है इसको। और ये ओवरलैप गले का बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही नफासत से ये बन के तैयार हो जाता है। तो आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद आप इस तरह से ये देखिए, बिल्कुल एग्जैक्ट जहाँ पे मैंने सिलाई लगाई थी वहीं पे आपने इसको सीधा करके अच्छे से प्रेस कर लेना है। इस तरह से ये हमारे पास पाइपिंग आ जाएगी। ये देखिए मैंने इसको प्रेस कर लिया। अब मैं बिल्कुल पाइपिंग के साथ साथ सिलाई लगाऊंगी, टॉप स्टिच करूंगी। सिलाई करते वक्त आपने ख्याल रखना है कि प्रिंटेड जो हमारा फैब्रिक है उसके ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए और बहुत ही सफासत से ये सिलाई आपने लगानी है, क्योंकि यही सिलाई फिर हमारे टॉप पे नज़र आ रही होती है और अगर इसमें थोड़ी सी भी गड़बड़ होगी तो आपका नेक नफासत से नहीं बनेगा। अब यहाँ पे देखिएगा कि मैं इसको किस तरह से फोल्ड करूँगी। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे बुकरम के पास जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उस हमने इस तरह से मोड़ना है और इसका दूसरी साइड पे जो फैब्रिक है उसको इस तरह इसके ऊपर से मोड़ के इसको अच्छे से प्रेस लगा देते हैं। ये देखिए मैंने अच्छे से इसको प्रेस कर लिया।
पहले मैंने ऊपर को की तरफ प्रेस किया, फिर मैंने इस जी इस तरह से, फिर मैंने इसको इस तरह से नीचे की तरफ ला के इसको अच्छे से प्रेस कर दिया। अब ये हमारे एक ही सिलाई में ये तमाम नेक का की जो पट्टी है ये लग जाएगी। अब मैं आपको इसकी मेजरमेंट करके दिखाती हूँ कि ये कितना हमारी टोटल पट्टी बन रही है। तो 47 इंचेस हमारी ये पट्टी बन रही है। एहतियातन हमने ये ज़्यादा की है, वैसे इससे कम ही हमारी पट्टी तैयार होती है। यहाँ पे मैंने फ्रंट पार्ट shirt की ले ली है और नीचे मैंने इसकी बुकरम अटैच कर ली है। बिल्कुल छोटा सा पीस मैंने अटैच किया है, आगे चल के मैं आपको बताती हूँ। नेक की चौड़ाई जो है वो मैंने तीन इंच ली है और लंबाई स्लिट की हम रखेंगे सोलह इंचेस। बिल्कुल यहीं पे मैंने इस बुकरम को अटैच किया है, बाकी ऊपर नीचे बुकरम की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक की लंबाई हम रखेंगे एट इंचेस। यहाँ पे मैं निशान लगा लेते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास एक इंच में पट्टी है तो हाफ इंच हमने यहाँ पे निशान लगाना है स्लिट पे, और ऊपर से नीचे तक हाफ इंच की के निशान हम ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से, तमाम हाफ हाफ इंच के। अब यहाँ पे मैंने चौक की मदद से आपको दिखाने के लिए यहाँ पे मैं ड्रॉ करूँगी लाइंस, ताकि आपको क्लियरली नज़र आए। अब यहाँ पे जो मैंने निशान लगाए थे हाफ इंच के फासले पर, उनको भी एक लाइन की मदद से जॉइन कर लूँगी। यहाँ से थोड़ा से थोड़ी सी गोलाई हम देंगे। अब इसकी कटिंग करते हैं। कटिंग करते हुए आपने ये एहतियात करनी है कि सेम उसी लाइन के ऊपर हमने कटिंग नहीं करनी, बल्कि सिलाई का मार्जिन रखते हुए हमने कटिंग करनी है। स्लिट को हम एज it is रहने देंगे। नीचे से हम कट लगा लेते हैं। जितनी चौड़ाई है उससे ज़्यादा या कम कट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जस्ट हम यहाँ से इसको कट के खोल देते हैं। इसकी कटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो फिर हमें stitching में चाहिए फैब्रिक, तो वो उसमें यूज़ हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने इसको सीधा कर लिया है। नीचे से आप देखिए कि किस तरह से इसको हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे इस तरह से ट्रायंगल बना लिया है हमने। सबसे पहले हम ऊपर से शोल्डर से अटैच कर लेंगे दोनों पैनल्स को।
और सिलाई लगाते हुए इसको मैं आगे चल के आपको दिखाती हूँ। और इसी दौरान अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और किसी किस्म का भी कमेंट है या क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर पूछिएगा मुझसे। यहाँ पे ये देखिए बैक जो पैनल है, बैक पार्ट, उसको मैं हाफ़ इंच के फासले पर यहाँ पे इसको काटूंगी। बैक गला जो है इसकी कटिंग कर लेते हैं, दरमियान में कट लगा लेते हैं। अब बहुत ही ज़रूरी पॉइंट जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो आप देखिए कि यहाँ से हमने ये स्टार्ट किया दो इंच नीचे रख के, यहाँ से हमने नापते हुए इसकी जहाँ से गोलाई आ रही है वहाँ पे निशान लगाया और ऊपर जहाँ से शोल्डर का निशान है वहाँ पे हमने ये दो निशान लगा लिए। अब यहाँ से इसको अच्छे से प्रेस करके हमने गोलाई दे देनी है। ये देखिए आपने देखा कि मैंने इसको अच्छे से प्रेस किया और इसको गोलाई की शेप दे दी। अब यहाँ पे सेंटर मार्क करेंगे। गोलाई हमने जब इस तरह से हमने दी तो बहुत आसानी से हमारी गोलाई आ गई। यहाँ पे ये देखिए मैं इसको नापते हुए एक्स्ट्रा जो हमारी पट्टी होगी उसको नीचे हम दबाते हुए सिलाई स्टार्ट करेंगे। यहाँ से स्टार्ट करनी है हमने और यहाँ पे भी मैं निशान लगा लूँगी। अब stitching में आपने बहुत एहतियात करनी है, स्पेशली नीचे से जब हम स्टार्ट करते हैं इस neck design को तो बहुत एहतियात करनी होती है। यहाँ से निशान को बिल्कुल निशान कट के ऊपर रखते हुए हमने सिलाई को स्टार्ट करना है यहाँ से, और फैब्रिक को इसके नीचे दबाते हुए इस सिलाई आगे तक लेकर जानी है। आप कोशिश कीजिएगा कि ऊपर की पट्टी और नीचे जो हमारे shirt का कपड़ा है उसमें कोई खिंचाव नहीं आनी चाहिए। सेट करते हुए सिलाई लगाते जाएं और ये बहुत आसानी से सिलाई हो जाती है, कोई मुश्किल नहीं आती इसमें, क्योंकि नीचे का फैब्रिक भी हमने मोड़ के अच्छे से उसमें सफाई ला चुके हैं। जस्ट आपने ये कोशिश करना है कि आप जब भी सिलाई लगाएं तो ऊपर का कपड़ा और नीचे का कपड़ा में कोई खिंचाव नहीं आना चाहिए। तो बस इसी तरह से इसको सेट करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं।
इसके अलावा मैं और भी बहुत से ओवरलैप neck design आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, जो मुख्तलिफ़ तरीक़ों के हैं। सेम एक ही तरीक़ा मैं नहीं फ़ॉलो करती, लेकिन मेरी कोशिश यही होती है कि आसान से आसान तरीक़ा आपको सिखाया जाए। यहाँ पे ये देखिए, कट मैंने आपको दिखाया, सेम कट के ऊपर हमने इसको बिठाते हुए सिलाई को कंप्लीट करना है। अब यहाँ पे ये देखिए, अब नीचे से हमने इसको किस तरह से सेट करना है, ऊपर नीचे बुकरम की पट्टी जो है उसको ऊपर नीचे सेट करते हुए हमने अच्छे से प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद आपके पास अच्छे से शेप आ जाती है। अब इसको मोड़ के कपड़े को बिल्कुल इसको जो एक्स्ट्रा इसका ये ट्रायंगल हमारे पास आया था, यहाँ पे हमने सिलाई लगा के इसको पक्का कर लेना है, अदरवाइज़ ये फैब्रिक के जो धागे होते हैं वो निकलते हैं। तो यहाँ पे इसकी मदद से ये अच्छे से पक्का हो जाता है और धुलने से कभी भी ये ख़राब नहीं होता और धागे नहीं निकलते। एक्स्ट्रा पट्टी को हम अब काट लेते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि फ्रंट से किस तरह से सफाई से आया है। ये देखिए, ना कोई झोल आया है और ना ही कोई एक्स्ट्रा कुछ चुन्नट वगैरह कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे अब मज़ीद इसको पक्का करने के लिए, सिक्योर करने के लिए यहाँ से हमने इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है ताकि धागे निकलने के कोई चांसेस बाकी ना रहें। और यहाँ से मोड़ते हुए हमने अब इसके ऊपर से सिलाई लाते हुए हमने नेक को बंद करना है। ये देखिए, और यहाँ पे मैंने पहले से निशान लगाया हुआ है कि कितना हमें नेक डीप चाहिए, वो आप अपने हिसाब से लगाएंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूंगी कि मैंने कितनी इंच पे निशान लगाया है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे साढ़े सात इंच पे मैंने इसको बंद किया है। ये देखिए, तो ये देखिए neck design हमारा रेडी है और बहुत ही सफाई के साथ हमारा आज का ये ओवरलैप neck design तैयार हो गया है। उम्मीद करती हूँ आज का डिज़ाइन आपको बहुत अच्छा लगा होगा और अच्छे से समझ आ गई होगी। तो फिर मिलेंगे बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छे से डिज़ाइन के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।